Hi guys, welcome to our YouTube channel The Real Investment. Cadila healthcare stock के यहाँ पर रिजल्ट्स लग चुके हैं। साथ ही साथ इस रिजल्ट्स में हमें कैसे नतीजे देखने को मिलेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि क्वार्टर बेसिस पर रिजल्ट्स अगर अच्छे आते हैं तो आपको क्या करना चाहिए और अगर ईयर बेसिस पर रिजल्ट्स अच्छे आते हैं तो आपको इसके अंदर क्या करना चाहिए, ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट और ये सारी बातें यहाँ पर हम जान लेते हैं। सबसे पहले मैं आपके सामने यहाँ पर रखना चाहूँगी जो कि इसकी डाइवर्सिफाइड बिजनेस पोर्टफोलियो है क्वार्टर वन फाइनेंशियल 2022 का। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया में 50% का देखने को मिल रहा है, इमर्जिंग मार्केट यहाँ पर 7% का है, यूरोप में 2% का देखने को मिलता है। साथ ही साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं यूएसए में भी इसका हमें 37% के करीब करीब का यहाँ पर पोर्टफोलियो में यहाँ पर स्टेक देखने को मिल रहा है। ह्यूमन फॉर्म आप यहाँ पर देख सकते हैं 64% का देखने को मिल रहा है और वेलनेस यहाँ पर 10% के करीब करीब के हमें देखने को मिल रही है। और इसके आप क्वार्टर बेसिस पर भी नतीजे देख सकते हैं कि हमें कैसे देखने को मिले। यूएसए में कैसे देखने को मिल रहे हैं क्वार्टर बेसिस पर डाउन ट्रेडेड देखने को मिल रहा है, इंडिया में कैसे पॉजिटिव देखने को मिल रहा है, ये सारी की सारी बातें इस डाइवर्सिफाइड बिजनेस पोर्टफोलियो में आपको देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट स्लाइड पर यहाँ पर आपको मैं इनके कुछ पिछले नतीजे भी यहाँ पर बताना चाहूँगी, जैसे कि आप देख सकते हैं क्वार्टर टू, क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर के नतीजे। यहाँ से स्टॉक के अंदर तेजी बनते हुए देखने को मिली, रिजल्ट्स के अच्छे कगार देखने को मिले हमें, 49.87% तक का ईपीएस हमें देखने को मिला। और उसके बाद क्वार्टर पे क्वार्टर वन में यानी कि आज के रिजल्ट्स हमें 6.94% के देखने को मिले। लेकिन एक बात यहाँ पर अच्छी है कि रिजल्ट्स यहाँ पर कहीं भी डाउन ट्रेडेड हमें देखने को नहीं मिले, नेगेटिव हमें देखने को नहीं मिले। नेक्स्ट स्लाइड पर आप यहाँ पर देख सकते हैं रिजल्ट्स में हमें क्या किन बातों का यहाँ पर जिक्र किया जा रहा है, जैसे कि क्वार्टर और बेसिस पर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर आप रेवेन्यू देख सकते हैं। यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 15% से बढ़ रहा है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर 9% से यहाँ पर रेवेन्यू बढ़ते हुए हमें देखने मिल रहा है। वहीं ईबिडा की बात की जाए तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 18% से बढ़ रहा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर 16% से यहाँ पर बढ़ते हुए हमें देखने को मिल रहा है। वहीं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात की जाए, exceptionals and the one of the items की यहाँ पर बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पैट यहाँ पर 29% से इंक्रीज हो रहा है और वहीं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर 19% से इंक्रीज होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। तो ऑल एंड एवरेज स्टॉक के परफॉर्मेंस यहाँ पर अच्छे देखने को मिल रहे हैं। ये हम इसके एक्चुअल जो इसका चार्ट होता है उसके ऊपर से भी हम यहाँ पर देखेंगे, लेकिन ये कुछ पॉइंट्स थे जो काफ़ी हाईलाइटेड थे, इसलिए मैंने आपके सामने ये रख दिए। नेक्स्ट स्लाइड पर यहाँ पर आपको बताना चाहूँगी स्टॉक के अंदर आज के दिन 31.96% की डिलीवरी उठाई जा रही है और स्टॉक का ये जो परफॉर्मेंस है इसके अंदर आप देख सकते हैं स्टॉक ने अपना हाई 577.40 का बनाया था। वहीं स्टॉक की ओपनिंग भी देख सकते हैं उसी की करीब करीब की हमें देखने को मिली थी 576.80 की। और स्टॉक यहाँ पर लो काफ़ी लेवल पर जाते हुए देखने को मिला 57.30 तक स्टॉक यहाँ पर नीचे भी जाते हुए हमें देखने को मिला। अब स्टॉक की जो रिजल्ट्स थी ये तो बात सभी को पहले से पता थी, लेकिन स्टॉक के अंदर ये जो मोमेंटम बनते हुए हमें देखने को मिला प्रॉफिट बुकिंग का, क्योंकि आप इसका चार्ट देख, देख सकते हैं आज के ट्रेडिंग का, वो काफ़ी यहाँ पर यानी कि एक अपवर्ड ट्रेंडेबल ग्रोथ दिखाने के बजाय एक लिमिटेड रेंज में स्टॉक का परफॉर्मेंस होते हुए हमें देखने को मिला है। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर आपको कंपेयर करके दिखाना चाहूँगी स्टॉक के रिजल्ट्स कैसे रहे। थ्री मंथ्स का देख सकते हैं आप, साथ ही साथ आप यहाँ पर ईयर और ईयर बेसिस पर भी देख सकते हैं, रेवेन्यू देख सकते हैं, इसके एक्सपेंसेस और प्रॉफिट भी किस लेवल पर स्टॉक को होते हुए देखने को मिल रहा है। ये बातें आपको यहाँ पर से समझ में आती होगी कंपेयर करके, क्योंकि कंपैरिजन में अगर चार्ट अवेलेबल हो तो ये इजीली आपको अंडरस्टैंड हो जाता है। अब अपने एक्चुअल चार्ट पर आने से पहले यहाँ पर सेगमेंट फ्रॉम द रेवेन्यू और जो अदर जो बिजनेस सेक्टर्स के ही हिस्से होते हैं उनके बारे में जान लेना बहुत ज़रूरी है। तो आप यहाँ पर टोटल रिजर्व देख सकते हैं फ्रॉम द ऑपरेशनल्स, यहाँ पर इनकम आई हुई 46,254 मिलियंस की हमें देखने को मिल रही है। और यही आप देख सकते हैं पिछले ईयर में 36,523 की देखने को मिली थी और पिछले ईयर की बात की जाए तो 35,100 मिलियंस की देखने को मिली थी। यानी कि ईयर और क्वार्टर दोनों बेसिस पर यहाँ पर ऑपरेशनल रेवेन्यू यहाँ पर बढ़ते हुए हमें देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट लेवल पर अब हम अपने ओरिजिनल चार्ट पर आ चुके हैं, जहां हम इनके इनकम हो, एक्सपेंसेस हो, प्रॉफिट हो, इन सारी बातों को यहाँ पर कंपेयर कर कर हम देखते हैं। तो आप यहाँ पर इनकम सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं और आपको बताना चाहूँगी इन सारे वैल्यूज आपको इन मिलियंस में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर टोटल इनकम की ओर आ जाते हैं तो आपको यहाँ पर टोटल इनकम देखने को मिलेगी स्टॉक की 21,531 मिलियन की, जो कि क्वार्टर और ईयर दोनों के मुकाबले काफ़ी अच्छी इनकम स्टॉक यहाँ पर क्वार्टर बेसिस पर देते हुए देखने मिल रहा है। अगर इस बारी के हम एक्सपेंसेस की बात की जाए तो यहाँ पर टोटल एक्सपेंसेस आप देख सकते हैं, आपको देखने को मिलेगा टोटल एक्सपेंसेस 16,516 मिलियंस के यहाँ पर एक्सपेंसेस देखने को मिल रहे हैं। अगर इन एक्सपेंसेस को हम यहाँ पर डिडक्ट कर कर देखेंगे तो प्रॉफिट बिफोर द टैक्स आपको देखने मिलेगा 4,854 मिलियंस का देखने को मिल रहा है, जो कि क्वार्टर और ईयर दोनों के मुकाबले काफ़ी अच्छा स्टॉक का परफॉर्मेंस यहाँ पर होते हुए हमें देखने को मिल रहा है। ये बातें हो गई क्वार्टर और ईयर बेसिस के मुकाबले हमने रिजल्ट्स देख लिए कि काफ़ी अच्छे यहाँ पर रिजल्ट्स लगते हुए देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पर इसके अर्निंग पर शेयर के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर अर्निंग पर शेयर देख सकते हैं, जो कि पिछले ईयर में 3.01 का देखने को मिला था, पिछले क्वार्टर में 4.34 का देखने मिला था और इस बार की इसमें आप देख सकते हैं वो 3.91 का देखने को मिल रहा है। यानी कि क्वार्टर बेसिस पे थोड़ी अर्निंग यहाँ पर कम होते हुए देखने को मिल रही है, लेकिन as compare to year basis पर बात की जाए तो स्टॉक का परफॉर्मेंस ऑल एंड एवरेज अच्छा चलते हुए देखने मिल रहा है। अब आप आज की ट्रेडिंग देख सकते हैं, स्टॉक के रिजल्ट्स अच्छे होने के बावजूद भी स्टॉक के अंदर आप देख सकते हैं दो से ढाई परसेंटेज तक की स्टॉक के में गिरावट हमें होते हुए देखने मिल रही है। और ये जो गिरावट भरा माहौल है आप देख सकते हैं स्टार्टिंग से ही स्टॉक की ओपनिंग के तब से ही स्टॉक का मोमेंटम हमें ऐसा बनते हुए देखने को मिल रहा है। तो स्टॉक के अंदर प्रॉफिट बुकिंग होते हुए देखने मिल रही है। बाकी स्टॉक के अंदर कोई भी यहाँ पर खराबी नहीं है। आप इसके अंदर अपनी होल्डिंग बनाए रखना और ये नीचे लेवल पर जाए तो आप इसके अंदर एवरेजिंग भी कर सकते हैं, क्योंकि स्टॉक के अंदर उतनी काबिलियत है जो कि आपको आगे आपका पैसा अच्छे खासे मुनाफा कमा कर दे सके। So I hope so Cadila health care stock के रिजल्ट आप समझ चुके होंगे। So thank you so much.